हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी लोग? तो आज मैंने लाइफ में फ़र्स्ट टाइम बनाई थी अरबी की सब्ज़ी। बहुत ही टेस्टी और यम्मी बनी थी। मैंने इससे पहले कभी भी नहीं बनाया था तो आज मेरे हस्बैंड बाज़ार से अरबी लेकर आए थे तो मैंने सोचा चलिए बनाती हूँ। जैसे मेरे घर में बनता है वैसे ही मैंने बनाया था। तो सबसे पहले मैंने अरबी को अच्छी तरीके से धो लिया था। धोने के बाद इसे प्रेशर कुकर में नमक डालकर एक सीटी तक मैंने इसे बॉईल कर लिया है। एक सीटी ही लगाना है, उससे ज़्यादा नहीं लगाना है, नहीं तो अरबी आपकी गल जाएगी। एक सीटी हो चुका है तो फिर हम क्या करेंगे, इसको ओपन करेंगे तो देखिए इस तरीके से हो गया है। अब हम इसका पानी को जो है वो निकाल देंगे, उसके बाद हम इसे छील लेंगे। छीलने के बाद आप चाहो तो इसको पीसेस में काट सकते हो, पर ये छोटा छोटा था तो मैंने इसे पीसेस में नहीं काटा था। तो कढ़ाई में लिया है मैंने सरसों का तेल। हाँ कोई भी सब्ज़ी आप सरसों के तेल में बनाओगे तो टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो मैं सब्ज़ी अक्सर सरसों के तेल में ही बनाना प्रेफर करती हूँ। तेल गरम हो चुका है, डाली हूँ जीरा। जीरा जब तड़कने लगे तो बारीक कटा हुआ प्याज डाल देना है। उसके बाद अच्छी तरीके से उसको हल्का सा फ्राई कर लेंगे। धीमा धीमा आंच में ही फ्राई करना है। ये देखिए फ्राई हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, टमाटर काट कर डाल देंगे। आप बारीक भी काट कर डाल सकते हो। अब प्याज और टमाटर को हम हल्का गलने तक पकाते रहेंगे। ऊपर से मैंने डाला है अदरक और लहसुन, थोड़ा सा डाला है। डालकर हम अच्छी तरीके से इसको फ्राई कर लेंगे ताकि हमारा जो प्याज लहसुन का अभी स्मेल चला जाए और टमाटर भी अच्छे तरीके से गल जाए। जब टमाटर हमारा थोड़ा सा पक जाएगा तब हम क्या करेंगे, अरबी को डाल देंगे। अरबी थोड़ा था तो और छोटा छोटा था तो मैंने इसको पीसेस में नहीं काटा है। अगर बड़ा रहेगा तो आप पीसेस में काट दीजिएगा। और परफेक्ट गला है ये अरबी, तो क्योंकि एक सीटी ही लगाना है, उससे ज़्यादा नहीं लगाना है। उसके बाद हम घर के जो बेसिक मसाले होते हैं ना वो देंगे। जैसे मैंने यहाँ पर दिया है लाल मिर्च, नमक स्वाद अनुसार। अरबी बॉईल करते समय मैंने नमक डाला था, इसलिए यहाँ पर मैंने नमक थोड़ा सा डाला है। हल्दी, उसके बाद धनिया का पाउडर, थोड़ा जीरा पाउडर और ये थोड़ा सा गरम मसाला डालकर अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। फिर हल्का फ्राई होने तक इसको धीमा आंच में ही फ्राई करना है इस तरीके से, ताकि मसाला जो है हमारा अच्छी तरीके से पक जाए। ये थोड़ा नीचे में लगते रहता है तो कोई उसका कोई बात नहीं है। उसके बाद हम ऊपर से हम क्या करेंगे, थोड़ा सा गर्म पानी डाल देंगे। गर्म पानी डालने से खाना आपका बहुत ही टेस्टी होता है और अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से।
उसके बाद हम ऊपर में, ऊपर से डालेंगे यहाँ पर नींबू। आप चाहो तो यहाँ पर थोड़ा सा खटाई भी डाल सकते हो या फिर थोड़ा सा इमली पानी भी डाल सकते हो। टेस्ट भी अच्छा आता है नींबू डालने से। तो मैंने यहाँ पर एक नींबू डाला है। नींबू में रस कम था इसलिए मैंने टोटल एक नींबू डाला है। बस सब्जी बन चुकी है। ऊपर से मैंने दिया है धनिया पत्ता बारीक कटा हुआ, डालकर मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, और आप चाहो तो हल्का सा चीनी दो चार बूंद डाल सकते हो ताकि आपका क्या होगा कि जो फ्लेवर है वो पूरा बैलेंस हो जाएगा। सब्जी हमारा जो है बनकर रेडी हो गया है। बस अब हम इसको सर्व करते हैं। आप इसको गर्मा गर्म पराठा के साथ खाइए, रोटी के साथ खाइए, राइस के साथ। बहुत ही टेस्टी और यम्मी होती है। तो वीडियो कैसी लगी आप ज़रूर बताना। अगर अच्छी लगे हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं हम आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू. और आप लोग भी घर में ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही टेस्टी और यम्मी और बहुत झटपट बन जाती है ये अरबी की सब्जी।